बर्थडे में केक काटने के लिए लाई गई तलवार से हमला, एक की मौत, एक गंभीर रूप से घायल।
Prahar Times की news देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. मुंबई के Wadala में दोस्तों के बीच हुए विवाद में एक दोस्त ने अपने दो दोस्तों पर तलवार से हमला कर दिया, जिसमें एक दोस्त की मौत हो गई और जबकि दूसरे की हालत नाजुक बनी हुई है। घटना Wadala के कल्पक नाका में गुरुवार की रात करीब आठ बजे हुई है। जानकारी के मुताबिक केक काटने के बाद ये विवाद हुआ है। हमले में जिस युवक की मौत हुई है उसका नाम नकी खान उन्नीस वर्षीय है और घायल युवक का नाम मुस्तकीम उन्नीस वर्षीय बताया जा रहा है, जबकि आरोपी युवक का नाम शब्बीर शेख उन्नीस वर्षीय है और पुलिस ने इसे गिरफ्तार भी कर लिया है। जो जानकारी सामने निकल कर आ रही है उसके मुताबिक आरोपी शब्बीर शेख से तलवार नकी खान और मुस्तकीम ने खरीदी थी। बर्थडे के बाद शब्बीर शेख तलवार वापस मांगने लगा और इसी को लेकर विवाद हो गया। यह विवाद इतना बढ़ा कि शब्बीर ने नकी खान और मुस्तकीम पर तलवार से हमला कर दिया। सायन अस्पताल पहुंचने से पहले ही नकी खान की मौत हो गई, जबकि मुस्तकीम की हालत गंभीर बनी हुई है। अंटाफिल पुलिस ने आरोपी शब्बीर शेख को गिरफ्तार कर लिया है। इस पर आईपीसी की धारा तीन सौ दो, तीन सौ सात, तीन सौ तेईस, पाँच सौ चार के तहत मामला दर्ज कर कानूनी कार्रवाई की जा रही है। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.